हिमाचल प्रदेश के डिजीपी संजे कुंडु ने आज जीला पुलिस बद्दी के कृष्णिपुरस्थित पुलिस लाइन में ओपेन एर प्रबल जिम का उधगाटन किया और उन्होंने कहा कि यह जिम हमारे छेतर के पुलिस कर्मियों वह समाज के सभी लोगों के लिए है उन्होंने कहा कि अगर हर व्यक्ती स्वस्थ होगा तो उसे किसी भी प्रकार की बिमारी का जीवन में कोई खत्रा नहीं होगा और वह स्वस्थ रहेंगे उदगाटन के बाद DGP ने पुलिस लाइन में महिलावा पुरुष पुलिस कर्मियों के लिए बन रहे 34 बैरिक जो की BSNL दौरा तयार कर दिये गए हैं उसका निरिक्षन किया उन्होंने कहा कि वह जल्द ही प्रदेश के मुख्यमंत्री से आगरह करेंगे कि जब भी उनका बद्दी नालागर का दौरा होगा तो वे इसका उदगाटन करें जिसके बाद यह पुलिस के उपयोग में आ सकेगा जिसके लिए उन्होंने जिल्ला पुलिस बद्दी के पुलिस कर्मियों को बधाई दी साथ ही उन्होंने बताया कि मानपुरा वनालागर छेत्र के थाना के निर्मान के लिए DPR तयार कर सरकार को भेज दी गई है जो की सरकार के विचारा धीन है यह दोनों थाने लगभग 8 करोड की लागत से तयार होंगे इसके बाद DGP द्वारा बद्दी में बन रहे महिला थाना का भी निरिक्षन किया गया आद देखें इसा है कि शिंपूरा में एक तो ओपन हेर जिम का इनाउग्रेशन किया उसके लिए में मैं SP साब मोहिच चावला इनकी पूरी टीम और पूरी बद्दी पुलिस फोर्स को बहुत-बहुत मुबारक देता हूं इस तरह का पहला उपन एर जिम है इमाचल में और इससे मेरे को लगता लोगों को स्वस्त भी ठीक रहेगा मनोगुल भी ठीक रहेगा साथ ही साथ जो द मुख्य मंत्री जी को रिक्वेस्ट करेंगे जो अब जब इनका नालागर्ड या बद्दी अगला दो रहा हो तो दोनों भवन इनाउग्रेशन के लिए तियार हैं और उसके बाद यह बद्दी पुलिस को समर्पित होंगे इसके लिए भी बद्दी पुलिस को बहुत-बह बवन बनेगा यह नालागर्ड और एक और मानपूरा पुलिस टेशन के करीब 8 करोड की लागत से बवन बनेगे और मैं आशा करता हूं सरकार जल्दी उनका अड्मिस्ट्रेटिव अप्रूबल देगी और उनका काम चालूँए हिमाचल प्लस न्यूस के लिए नालागर्ड से सूरेंदर संकी रिपोर्ट